How to fix Android selfie camera not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, यदि आपके डिवाइस का जो सेल्फी कैमरा है वो काम नहीं कर रहा है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने जा रहा हूँ। ठीक है, तो वीडियो को ध्यान से देखिए, सॉल्यूशन जितने भी मैं आपको बताने वाला हूँ उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स होगा। आप सेल्फी कैमरा को यहाँ पर यूज़ भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक बात ध्यान रखिए, आपका कैमरा यहाँ पर टूटा हुआ बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ठीक है, कोई भी डैमेज वगैरह यहाँ पर नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों उसमें जो है हार्डवेयर का इशू हो सकती है आपको। ठीक है, तो हार्डवेयर का इशू पे दोस्तों आप यदि मोबाइल पे कुछ सॉल्यूशंस करते हैं तो वो कभी फिक्स नहीं होगा जब तक कि आप टेक्नीशियन के पास जाके फिक्स नहीं करवा लेते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप भी जाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो थोड़ा सा नीचे डिस्क्रिप्शन पर जाके चेकआउट कीजिए, आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ यदि आपको किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग पर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें यहाँ पर क्या करना होगा, सेल्फी कैमरा यदि काम नहीं करते तो मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके देखिए। ठीक है, रिस्टार्ट से काम बन सकते हैं, तो रिस्टार्ट सबसे पहले करके देखिए, रिस्टार्ट से काम हो जाता है तो ठीक है, रिस्टार्ट से काम नहीं होते, प्रॉब्लम आपको दोबारा से आ रहा है तो आपको दोस्तों जाना है आपके मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके आप जो है ऐप्स को ओपन कीजिए। ठीक है, ऐप्स को यहाँ पर ओपन कीजिए कि यहाँ पर दोस्तों आप कैमरा पर भी जा सकते हैं, लेकिन सभी के कैमरा पर जो है डिफ़ॉल्ट रीसेट सेटिंग नहीं रहते हैं। ठीक है, और किसी का कैमरा ओपन हो पाते हैं, किसी का कैमरा ओपन नहीं हो पाते, तो प्रॉब्लम यहाँ पर रहते हैं। तो उसके वजह से दोस्तों आप ये सेटिंग यदि मेरा दिया हुआ सॉल्यूशन इस्तेमाल करते हैं तो आप दोस्तों किसी भी तरह का प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कैमरा पर तो वो आप यहाँ से फिक्स कर सकते हैं। तो मैनेज ऐप पर जाए, उसके बाद आपको सर्च करना है आपका कैमरा। ठीक है, मैनेज ऐप इंस्टॉल है या तो फिर ऐप मैनेजर करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो बस दोस्तों हम आखिरी स्टेप्स पर है हमारा सेल्फी कैमरा फिक्स करने के लिए। तो कैमरा पर हमें जाना है, उसके बाद फोर्स स्टॉप कर देना है, साथ ही साथ क्लियर डेटा भी आपको कर ही देना है। ठीक है, क्लियर डेटा वगैरह करने के बाद ऐप परमिशन पर जाइए, सारे परमिशंस को अलाउ कीजिए और उसके बाद ऑटो स्टार्ट को भी ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप आ, सिंपली बैक कर लीजिए। बैक करने के बाद दोबारा से डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए और चेक कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो बस ये था आपके लिए सॉल्यूशन। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, कैमरा को और भी इम्प्रूव करने के लिए अबाउट फ़ोन पर जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हैं। तो जब आप अपने डिवाइस को अपग्रेड कर दोगे यहाँ पर तो आपका जितने भी प्रॉब्लम्स है वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो बस दोस्तों ये था आपके सेल्फी कैमरा के लिए सॉल्यूशन। तो इससे प्रॉब्लम जरूर फिक्स हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको यहाँ पर पसंद आया होगा। Thanks for watching.